नमस्कार दोस्तों, technology Smartphone चैनल में आपका स्वागत है। आप लोगों ने हमसे पूछा था कि 5G mobile में 5G के कितने बैंड हो तो सबसे अच्छा होगा। तो मैं यही कहूँगा 5G mobile में 5G के जितने ज़्यादा से ज़्यादा बैंड हो तो उतना ही अच्छा होगा। कम से कम छः सात बैंड तो होना ही चाहिए। कुछ बेस्ट 5G mobile phone के बारे में हम आपको बताएंगे जो 15000 रेंज में सबसे बेस्ट मोबाइल फ़ोन है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने रखा है Motorola Moto G fifty one five G. इसकी बॉडी पॉलीकार्बोनेट का दिया गया है, लेकिन देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। अब बात करें इसके डिस्प्ले की तो इसमें 6.8 inch full HD plus IPS display punch hole के साथ दिया गया है। डिस्प्ले काफ़ी अच्छा दिया गया है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए एनईजी का ग्लास दिया गया है। अब बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें Qualcomm Snapdragon 480 plus 5G processor दिया गया है। इसका अंतुतु स्कोर लगभग तीन लाख के आसपास है, जो काफ़ी अच्छा है। इसमें 5G के 12 बैंड दिए गए हैं। इसमें एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट दिया गया है। अब बात करें इसके कैमरे की तो इसके बैग में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा, साथ में एलईडी फ्लैश दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 13 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ 20 वाट का चार्जर दिया गया है। यह फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। वीडियो अच्छा लगे तो technology Smartphone चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर देना। अगला फ़ोन है Realme nine Pro five G। सबसे पहले इसकी डिज़ाइन की बात करें तो इसका बैक पैनल ग्लास के साथ आता है, लेकिन इसका फ्रेम प्लास्टिक का दिया गया है। यह 8.5 mm थिकनेस के साथ 190 ग्राम का है। इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा दिया गया है। यह एक हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ आता है, यानी एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें सिंगल स्पीकर और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 33 वाट का चार्जर दिया गया है। अब बात करें इसके डिस्प्ले की तो इसमें 6.6 inch full H D plus I P S display punch hole के साथ दिया गया है। इसमें 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। अब बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें Qualcomm Snapdragon 95 5G processor दिया गया है। इसका अंतुतु स्कोर लगभग चार लाख के आसपास है। इसमें 5G के छः बैंड दिए गए हैं। यह सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन यह ऑफर में सोलह हज़ार के आसपास मिल जाता है। अगला फ़ोन है Poco M four Pro five G. इसमें six point six inch full H D plus I P S display punch hole के साथ दिया गया है। इसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री दिया गया है। अब बात करें इसके कैमरे की तो इसके बैग में डुअल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, साथ में एलईडी फ्लैश दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी और एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा पंच होल के साथ दिया गया है। इससे फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें MediaTek Dimensity 810 5G processor दिया गया है। इसमें 5G के सात बैंड दिए गए हैं। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट यानी एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर और आईआर ब्लास्टर दिया गया है। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। यह फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। अभी हमने पंद्रह हज़ार के रेंज में बेस्ट 5G फ़ोन के बारे में बताया। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो technology smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके।